हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूं सभी अच्छे होंगे। मैं राहुल देसवाल एक बार फिर से आप सभी का पीडब्ल्यू TOPTAK पर स्वागत करता हूं। तो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता लग चुका होगा कि SSC CHSL का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। जिसे नहीं पता तो मैं बता देता हूं, SSC chsl का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। परंतु अब मुद्दा क्या है कि तैयारी कैसे करें। नहीं नहीं, इससे जरूरी मुद्दा है अभी कि फॉर्म कैसे भरेंगे, क्या-क्या उसके अंदर एज चाहिए और सारी चीज़ों की हम बात करने वाले हैं। और साथ में तैयारी कैसे करें इस पर भी बात करेंगे और आपका जो syllabus रहेगा वो क्या रहेगा और कितने दिनों में आप अगर अच्छे से तैयारी करो तो आपको जॉब लग सकती है। सारी चीज़ों की बात करते हैं, बट सबसे ज़रूरी चीज़ अगर किसी को फॉर्म भरना है तो उसके लिए आप S S C dot nic dot in डालोगे, सबसे ऊपर आपको एक नोटिस ऐसे ब्लिंक करता हुआ न्यू के टाइम में दिख जाए। जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो इस तरह से एक नोटिस खुल जाता है। इसमें आपको सारी जानकारी दी होती है कि भैया 9 तारीख से आपका फॉर्म निकला है इस महीने की और अगले महीने की 8 तारीख तक आप फॉर्म भर सकते हो। परंतु सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है कि आप शुरुआत में ही फॉर्म भर देना। आखिरी के 5 दिन SSC की वेबसाइट डाउन चली जाती है, आप फॉर्म नहीं भर पाओगे, आप परेशान हो जाओगे। और इस बार ऐसा लग रहा था बच्चों को कि डेट एक्सटेंड होगी, पर वो डेट एक्सटेंड भी नहीं हुई थी। तो कोशिश करना आप टाइम पर ही फॉर्म भर देना, ठीक है। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ आगे जाकर आपकी उम्र वगैरह की, तो इसी के अंदर आपको सारी चीज़ें दिखाता हूँ। वैसे मैंने कल आपको एक वीडियो भी बनाई थी, बट एक वीडियो मैं यहाँ पे सारी चीज़ें दिखाता हूँ। तो सब कुछ यहाँ पे इन्होंने दे रखा होता है। नीचे जब हम आएंगे तो यहाँ पर जब हम गए तो यहाँ पर देखो इस पेज पर पूरा पूरा दे रखा है कि मेरे भाई क्या है कि आपकी जो एज रहेगी वो 18 से 27 रहेगी, ठीक है। The crucial date for age recognition fixed as zero one आठ दो हज़ार तेईस in echo accordance with the provision of D O P and T O M number one four zero one seven, ऐसे ऐसे करके फिर पूरा दे रखा है। Limit for the post is 18 से 27, एज लिमिट 18 से 27 है, ये मैंने वैसे ही पहले ही बता रखा है, बट ये आपको पता होना चाहिए। साथ में एस सी एस टी वालों को 5 साल का आपको रिलैक्सेशन मिलेगा, ओबीसी वालों को 3 साल का, इसी तरह से सारे सारे रिलैक्सेशन है सभी लोगों को। उसके अलावा अगर आपका अगला पॉइंट आता है तो सभी पॉइंटों पर धीरे धीरे करके आपको ले चलता हूँ। अगला पॉइंट आता है कि क्या syllabus रहता है। साथ में बहुत सारे बच्चों के दिमाग में आता है कि सर सैलरी क्या रहती है, syllabus पर आगे जा रहे हैं, पर ये पेज मुझे दिख गया और ये बहुत बढ़िया चीज़ भी है, पे स्केल। तो भाई साहब अगर बात करें जो लेवल 2 वाली पोस्ट होती है उसमें आपको अड़तालीस हज़ार रुपये तक सैलरी मिल जाती है, अड़तालीस हज़ार रुपये तक सैलरी मिल जाती है। और अगर उसमें बात करें लेवल 4 वाली जॉब की तो चालीस हज़ार रुपये तक सैलरी मिल जाती है और लेवल 5 वालों को आपको पचास हज़ार रुपये तक मेरे प्यारे बच्चों सैलरी मिल जाती है। ये तो हो गई आपकी सैलरी की बात। आप कहोगे सर छुट्टी उट्टी का क्या रहता है, तो बच्चों छुट्टी उट्टी की बात करूँ तो सैटरडे संडे आपकी छुट्टी रहती है। यही जॉब की एक अच्छाई है। देखिए जॉब तो बहुत सारी हैं, आप क्या है पुलिस फोर्सेज में भी जा सकते हो, अलग अलग तरीके की जॉब है, पर हर किसी का अलग अलग दिमाग होता है। कुछ लोग चाहते हैं कि यार कि ठीक है पुलिस वाली जॉब में जानी है, जॉब वो भी अच्छी है। कुछ लोग जाते हैं ऐसी जॉब जहाँ सैटरडे संडे छुट्टी हो, अपना शुक्रवार को निकलो, 2 दिन कहीं घूम आओ, ठीक है। कुछ लोग ज़्यादा घूमने में बिलीव करते हैं, तो उनके लिए जिन्हें रिलैक्स चाहिए उनके लिए ये जॉब ज़्यादा अच्छी है कि भाई सुबह 9:30 से 4-5 बजे तक की जॉब है और आपको पता है कि हम किस तरह से जॉब चलती है कि भाई लंच तक तो सही मेहनत होती है, उसके बाद तो आप छुट्टी से ही समझो। इसी तरह का यहाँ पे कल्चर होता है। बट आप कोशिश करना कि आप मेहनत करना जब जॉब करोगे, बट हाँ सैटरडे संडे छुट्टी रहती है, अच्छी चीज़ है।
उसके अलावा अगर मैं आगे बात करूँ तो वही अठारह सत्ताईस ये सारा सारा एज का दे रखा है। अगर मैं बात करता हूँ पेपर की, तो पेपर मेरे भाई इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस, मैथ्स आती है, सभी में पच्चीस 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 क्वेश्चन आते हैं, यानी सौ क्वेश्चन आएंगे, पर हर क्वेश्चन दो नंबर का होता है, जिस वजह से सौ क्वेश्चन दो सौ नंबर के आते हैं। अगर मैं पहले पेपर की बात करूं तो ये सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर होता है, क्वालिफाइंग यानी कि यहाँ पर ये जो मार्क्स हैं आगे जुड़ेंगे नहीं, बट क्वालिफाइंग मार्क्स भी बहुत ज़्यादा लाने होते हैं, एक सौ तीस एक सौ चालीस के करीब कट ऑफ जाती है, यानी यहाँ भी आपको पूरे शिद्दत से पढ़ना होगा। ये नहीं है कि यहाँ पर सिर्फ you normal अरे कुछ नहीं है बस यार क्वालिफाई, तो क्वालिफाई कर ही नहीं पाते बच्चे, क्योंकि वो क्वालिफाई सोचते हैं ना, क्योंकि कोई तैंतीस नंबर थोड़े लाने हैं, पूरे आपको एक सौ तीस नंबर लाने हैं, तो भैया इसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी। चलो क्वालिफाई हो गया, कोई नेगेटिव मार्किंग वगैरह बिल्कुल एक बटे चार की पॉइंट फाइव जीरो की नेगेटिव मार्किंग है आपकी। अगर आप आगे आते हो मेरे प्यारे बच्चों, तो अब आपके दिमाग में आएगा चलो ये तो क्वालिफाई नेचर हो गया, अगर फिर पास और हार कहाँ से, मतलब फेल और पास कहाँ से होंगे, तो भैया यह है पेपर टू, ये आपको फेल और पास कराएगा। आपको अच्छा गुरुजी कैसे, देखिए इसमें दो तीन चार, चार सेशन में पेपर होगा। पहला सेशन होगा जिसमें मैथ्स और रीजनिंग आएगी, मेन चीज़ यही दो सेशन है। इसके अंदर आपका जब ये पेपर हुआ जिसमें से तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, हर क्वेश्चन तीन नंबर का होगा, तो तीस और तीस साठ तीस एक सौ अस्सी नंबर का आपका ये paper first session. First session की बात करूं तो एक घंटा आपको मिलने वाला है। अब जो ये एक घंटा मिलेगा ना आपको, इसके बाद आप सोचोगे कि यार अब आगे जाके आपको कोई रिलैक्स मिलेगा, नहीं। सेकंड सेशन डायरेक्ट स्टार्ट होएगा इंग्लिश और जनरल साइंस, ठीक है। इसके अंदर आपको क्या मिलेगा, जनरल अवेयरनेस कहते हैं इसे, चालीस क्वेश्चन इंग्लिश के, बीस क्वेश्चन यहाँ पे, साठ थी एक सौ अस्सी नंबर का ये रहेगा। इसके बाद आगे जब आप जाओगे तो आपको यहाँ पर थोड़ा चाय पानी पीने का टाइम दे देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल, इसका मेरे भाई पेपर होता है, पंद्रह क्वेश्चन आते हैं, हर एक क्वेश्चन तीन नंबर का, पैंतालीस नंबर का। पर मुद्दा क्या है, आपको जो मार्क्स हैं ये वाले हैं, ये मार्क्स हैं जिनके ऊपर आपकी कट ऑफ बनेगी, जो आपको ये बताएंगे कि आप पास हो या फेल हो, यानी कि कहीं ना कहीं एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी, तीन सौ साठ नंबर पर कट ऑफ जाएगी। तो ये वाले इनका क्या रहेगा, कंप्यूटर वालों का पैंतालीस जो नंबर है, इसमें क्या है, पंद्रह में से जो पाँच सही करे आएगा वो एस जनरल में पंद्रह में से पाँच सही करने पड़ेंगे, क्वालिफाइंग नेचर है, क्वालिफाइंग, ठीक है। और ओबीसी वालों को और ईडब्ल्यूएस वालों को पंद्रह में से चार और एससी एसटी वालों को पंद्रह में से तीन सही करने होंगे। उसके बाद नीचे अगर आओगे तो यहाँ पे देखो आपको टाइपिंग टेस्ट वगैरह दिख रहे हैं, फिर ये आपके टाइपिंग टेस्ट। और ये चीज़ बढ़िया है कि एक ही दिन में सारी चीज़ें हो जाएंगी। पहले क्या था, बहुत समय लगता था टाइपिंग टेस्ट की एक अलग डेट आती थी, पहले आपका इसका रिजल्ट आता था, फिर टाइपिंग टेस्ट का आता था, तो बच्चा परेशान होता था। टाइपिंग टेस्ट भी उधर उसी दिन हो जाएगा, यहाँ पे आपकी स्पीड स्पीड, ठीक है, इस तरह से पूरा वो हो जाएगा। तो इस तरह से सारी चीज़ें रहती हैं बहुत ही बढ़िया तरीके से। और अगर आपको अपनी अच्छी तैयारी करनी है तो राहुल देसवाल मैथ्स पीडब्ल्यू रोज रात नौ बजे सर्च कर सकते हो। साथ ही साथ एक बैच चल रहा है, तो SSC CHSL वालों अगर इस बैच को पढ़ लोगे तो आप एक भी क्वेश्चन एग्जाम में तो गलत नहीं करने वाले, चाहे वो प्री हो चाहे मेंस हो। पूरा मास्टर मास्टर कोर्स है। मास्टर कोर्स का मतलब ही होता है कि भाई मेरा एक Maths ka Baap कोर्स था, उससे भी अपर लेवल का कोर्स है और बहुत से बच्चे पढ़ रहे हैं, तो आप उनसे पूछ भी सकते हो। बहुत ही भयंकर सी। और इस समय ये बैच फिजिक्स वाला वाली ऐप पर है। कहाँ पर है मेरे प्यारे बच्चों? फिजिक्स वाला वाली ऐप पर। तो वहां जाकर, अच्छा ये बैच थोड़े दिन पहले तक आपका थ्री नाइन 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 का था, अभी ये दो तीन दिन के लिए कुछ ऑफर निकाला है जिसके अंदर सिर्फ ये आपको फाइव नाइन नाइन में मिलेगा। तो जाकर इस बैच में जुड़ सकते हो। ओके गाइस, लव यू सभी को, जय हिंद जय भारत। फिर मिलते हैं मेरे भाई कब, वही सेम टाइम सेम जगह, रात नौ बजे राहुल देसवाल मैथ्स पीडब्ल्यू के साथ। बाय, लव यू, जय हिंद जय भारत, बाय।